हेलो दोस्तों, मेरा नाम तरुण दा, मेरा चैनल vanasapati DaDa. जिस vanasapati DaDa चैनल का माध्यम से मैं रोज़ एक वनस्पति का जानकारी देता हूँ। वो वनस्पति फूल, फल, सब्जी जो वनस्पति में है, बागीचा में है, खेत में है, खदियान में है, गार्डन में है, उसका औषधि गुण, वनस्पति गुण, आयुर्वेदिक गुण क्या है, उसका जानकारी देने का कोशिश करता हूँ। मेरा उद्देश्य है जो आपकी, आप जो सेवन करते हैं, खाते हैं, पीते हैं, जो सब्जी है उसका औषधि गुण व वनस्पति गुण क्या है, उसको खाने से कितना प्रोटीन मिलता है, कितना कार्बोहाइड्रेट मिलता है, कितना फैट मिलता है, उसको जानकारी देने का कोशिश करता हूँ। से कुछ भी हो सकता है, जो वन में उगने वाला घास, सब्जी, फल, फूल, जो भी वन में उगने वाला चीज़ है उसके बारे में पूरा जानकारी देने का कोशिश करता हूँ। आज का मेरा जो टॉपिक है, जो जिस जिस चीज़ के ऊपर बात कर रहा हूँ, मैं आपको आपकी दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, उसको पहले पहचान लीजिए। ये पत्ते को पहचान लीजिए, उसका फल है। ये ज़मीन का नीचे होता है, कंद है, ये ज़मीन के ऊपर नहीं होता। जैसे आलू, प्याज, लहसुन निकलता है, ऐसा ही ये बनता है ज़मीन के नीचे। जिसका नीचे कैसे होता है वो मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए ये है जड़, ये ज़मीन के नीचे इस, इसका जड़ है। ये ज़मीन के नीचे अभी तो छोटा है, कोई छोटा बेबी तैयार हो रहा है। इसको एक से दो साल लगता है तैयार होने में। जब तैयार हो जाता है तो जो चीज़ बनता है वो इस टाइप का है। इसका नाम है Ratalu, यम, डायोस्कोरस अलाटा, बच्चूबड़ी आलू। इस एरिया के हिसाब से अलग अलग नाम से चलता है। एक कंद है, आलू जैसा ही है, जमीन के नीचे निकलता है, जिसका पत्ती इस टाइप से पान जैसा दिख रहा है, ये इसका पत्ती है, ठीक है। बहुत ही औषधि गुण भरपूर है इसके अंदर, इतना भरपूर है जो मैं आपको 10 मिनट में बताऊं तो ख़त्म नहीं होने वाला है इतना। इसी टाइप का आपका जिमीकंद भी देखने मिलता है, लेकिन ये जिमीकंद जो है वो गोल होता है, गोल होता है, और जो रतालू है वो लंबाई में होता है। रतालू भी अलग अलग टाइप से होता है, एक सफ़ेद होता है, एक मेरून पिंक कलर का होता है। और ये सबसे ज़्यादा बेनिफिट वाला जो रतालू है वो है ये। इसका वजन दो किलो, पाँच किलो, दस किलो तक होता है, देखने मिलता है। जैसा जैसा आपका ये ज़मीन के नीचे दो साल, पाँच साल तक रहेगा तो इसका साइज धीरे धीरे बड़ा हो जाता है, जिसको देखने में पत्ती आपको ऐसा लिखेगा, इसका जो ताने हैं वो पान के पत्ते जैसा बेल के तरफ वो धीरे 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 ऊपर तरफ चले जाता है। कोई पेड़ पौधे में चढ़ जाता है, एक साल, दो साल, तीन साल बाद उसको ज़मीन से निकाला जाता है। तो इस टाइप से आपको दिखेगा रतालू। अलग अलग एरिया में अलग अलग नाम है, यम, रतालू, चुबड़ी आलू बा डायोस्कोरा एलाटा, इस ज़्यादा ज़्यादा से अलग अलग नाम से जाना जाता है। इसका जो औषधि गुण है वो भरपूर है। मैं आपको एक के बाद एक बताने जा रहा हूँ। थायराइड का प्रॉब्लम है, थायराइड सभी को पता है, थायराइड का प्रॉब्लम होता है, सूजन का प्रॉब्लम होता है, उससे इसका पेस्ट, ये जो जिमीकंद है मैं आपको काट के दिखा रहा हूँ बीच में से, देखिए इसका इस टाइप से दिखता है, अच्छा से पहचान लीजिए। बहुत ही सुस्वादु, खाने में भी बहुत ही अच्छा टेस्टफुल होता है। ये रतालू है, ठीक है, ये रतालू बहुत ही टेस्टफुल है। इसमें किसी तरफ का थायराइड का प्रॉब्लम है, उसको पेस्ट, ये जो आपके सामने दिख रहा है, ये पेस्ट को लगाने से थायराइड का बा सूजन वाला जो पोर्शन है धीरे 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 कम हो जाता है। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट जो इसमें से मिलता है वो है सेक्सुअल कैपेसिटी इंक्रीज करने के लिए नंबर वन जो दवाई है वो है रतालू है। पीरियड बढ़ाने के लिए, टाइमिंग पीरियड बढ़ाने के लिए रतालू सबसे अच्छा, बहुत ही लाभदायक, सस्ता वाला मेडिसिन है जो आयुर्वेद शास्त्र में लिखा हुआ है। रतालू को, जो रतालू मैं दिखा रहा हूँ, इसको घी में पीस के, हल्का सा पीस के, हल्का सा फ्राई करके, घी में हल्का सा फ्राई करके खाने से शरीर के अंदर कम से कम 20 से 25 बीमारी दूर हो जाता है। इतना गर्मी वाला ये चीज़ है, इसको खाते बराबर आपका शरीर में पसीना भी आ सकता है, इतना हीट होता है इसको खाने से। रतालू घी से भूज के खाने से आपका शरीर में कम से कम 20 से 25 बीमारी ऐसा ही चल जाता है। सर्दी, खांसी, जुकाम, सूजन, ये तो नॉर्मल है, ये सब तुरंत हट जाता है। कफ, पित्त और बात, इसके लिए नंबर वन है ये रतालू, जिसका बेल मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, पत्ते दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये रतालू है जो आ, सबसे लंबा बे होता है रतालू। कफ और आपके पास बात का प्रॉब्लम है तो नंबर वन दवाई मैं आपको दिखा रहा हूँ। कोलेस्ट्रॉल का प्रॉब्लम है, से कोलेस्ट्रॉल कितना पुराना हो नया हो, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करने के लिए बहुत ही अच्छा रामबाण दवाई है जो रतालू में आपको दिखाने की कोशिश करो। अच्छा से देख लीजिए, ये कोई भी दुकान, सब्जी का दुकान में आसानी से मिल जाता है, घर में भी आप इसको लगा सकते हो। इतना तोड़ के ये जो प्रोपेगेशन करना है, इतना से काट लीजिए, काट के उसको ज़मीन पे लग दीजिए तो दो आठ से दस दिन के अंदर इसका नया बेबी पत्ता बाहर हो जाता है, धीरे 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 फैलने लगता है। और खाने लायक होने के लिए एक से दो साल इंतजार करना है। जितना मिट्टी आपका सॉफ्ट रहेगा इसका ग्रोथ उतना ही अच्छा देखने मिलता है। डायबिटीज़ व मधुमेह का प्रॉब्लम है, उससे भी बहुत ही अच्छा काम करता है, जो उसका नाम है रतालू एम व चुबड़ी आलू, जो भी आपका एरिया में नाम है वो नाम से कुछ नहीं आता है, लेकिन इसका औषधि गुण को पता करना चाहिए। मैं औषधि गुण के बारे में आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। मधुमेह है, बहुत अच्छा है। कैंसर के लिए भी इसका दवाई बनता है, बहुत ही अच्छा लाभदायक चीज़ है। बस ये जो चुपड़ी आलू, इसको जो रतालू, इसको किसी भी फॉर्म में आपको जो लगे, जो सब्जी में अच्छा लगे, फ्राई में अच्छा लग रहा है, सब्जी में अच्छा लग रहा है, घंटों बना के अच्छा लग रहा है, जिस फॉर्म में आपको खाने का अच्छा लगेगा उस फॉर्म में आप खाइए तो आपको देख बेनिफिट मिलना ही मिलना है।
वेट लॉस करने के लिए भी बहुत आसान है। तनाव, आज का दिन में ये जो टेंशन है, तनाव है, ये दिन के दिन जबरदस्त बढ़ते जा रहा है, दिन के दिन जबरदस्त बढ़ते जा रहा है। ऑफिस का टेंशन, घर का टेंशन, बीबी का टेंशन, बच्चे का टेंशन, शादी का टेंशन, हर इंसान का बीच में एक टेंशन नाम का चीज़ जुड़ा हुआ है, तनाव नाम का चीज़ जबरदस्त जुड़ा हुआ है, जिसके वजह से परेशान है हर इंसान। इससे आपको छुटकारा पाना है, तनाव को कम करना है। जड़ से तो खत्म हो ही नहीं सकता। किसी को फाइनेंशियल प्रॉब्लम की वजह से टेंशन है, खत्म तो नहीं होता, लेकिन तनाव को कंट्रोल करने के लिए बहुत अच्छा ये चीज़ है जो मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। Ratalu, चुबड़ी आलू, ईएम अलग अलग है। टेंशन के लिए बहुत ही अच्छा चीज़ है। बवासीर व पाइल से उसके लिए भी ये बहुत अच्छा काम करता है। किसी भी फॉर्म में आप इसको खाइए, किसी भी फॉर्म में आपको फ्राई करके खाना अच्छा लगता है, कच्चा खाना अच्छा लगता है, सब्जी के साथ मिक्स करने खाना अच्छा लगता है, दाल के साथ खाना अच्छा है। जो फॉर्म में आपका, आपका शरीर के अंदर इस चीज जाएगा, कंद जाएगा, रतालू जाएगा, तो आपको बेनिफिट मिलना ही है। जॉइंट पेन है, गटिया का प्रॉब्लम है, उससे भी बहुत अच्छा काम करता है। कुष्ठ, लिप्रोसी, लिप्रोसी के लिए भी रामबाण दवाई है। इसको पेस्ट को लगाना है, जहां आपका कुष्ठ है वहां लगाने से आपका धीरे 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 आराम मिलता है और नया स्किन आने लगता है। इतना लाभदायक है ये, उम, रतालू व चुपड़ी आलू। मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। अलग अलग कैटेगरी का, अ, है। पेट का किसी तरफ का प्रॉब्लम है, कृमि है, पेट दर्द कर रहा है, जो भी पेट के लिए प्रॉब्लम है उससे आपको छुटकारा पाना है। बहुत ही अच्छा दवाई है, इससे अच्छा दवाई आपको खरीदने में नहीं मिलेगा, इतना अच्छा है ये रतालू। मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ और कैसे खाना है वो भी बता रहा हूँ। मेरा ये जानकारी आपको अच्छा लगे जरूर कमेंट करके, लाइक करके मुझे सपोर्ट करिए तो मुझे अच्छा लगेगा। ऐसा ही कोई एक जानकारी रोज़ के रोज़ मैं बताता हूँ और बताते रहूँगा। कृमि का प्रॉब्लम है उसमें भी बहुत अच्छा लाभदायक है। बिच्छू कट के चले गया है, ततैया कट के चले गया है, जो हल्का जहर होता है जिस कीड़ा के अंदर, उस टाइप से आपको छुटकारा पाना है, उससे आपको बचना है तो बहुत ही अच्छा दवाई आपका जंगल में ही है, आपका खेत में है, आपका बगीचा में है। सिर्फ आपको पहचान करना है, उसको खाना है, सेवन करना है। सिर्फ पहचान होना बहुत ज़रूरी है। ये देखने में पान का पत्ता जैसा है, लेकिन ये पान का पत्ता नहीं है। अच्छा से आप पहचान लीजिए, अच्छा से इसको कंद को पहचान लीजिए, रतालू को पहचान लीजिए, एमी को पहचान लीजिए, तो आपको बेनिफिट मिल जाएगा। ये कुछ जानकारी था, कारण इसके अंदर antioxidant, vitamin C, vitamin A, carotene, iron, fibre, इतना पौष्टिक तत्व इसके अंदर होता है, जिस पौष्टिक तत्व के वजह से इसके अंदर फायदा जबरदस्त है। जितना खाओगे उतना ही बेनिफिट आपको देखने मिलेगा। कुछ जानकारी था मैंने बताया, अच्छा लगे जरूर कमेंट करके बताइए, सपोर्ट करिए, तो मेरे को, उम, आगे और वीडियो बनाने के लिए, अ, मददगार मिलते रहेगा। धन्यवाद।